Dear students, hazard assessment, prevention and control में अभी जो टॉपिक हम डिस्कस करने लगे हैं वो हैज़र्ड असेसमेंट के मुतल्लिक नहीं है, बल्कि प्रिवेंशन एंड कंट्रोल के मुतल्लिक है। हम इसमें देखते हैं कि most prevention and control strategies can be placed in one of the following four categories. अक्सर जो स्ट्रेटजीज प्रिवेंशन एंड कंट्रोल के मुतल्लिक हैं वो दर्ज ज़ैल हैं। Number one, engineering control, number two, ventilation, number third, personal protective equipment and last, administrative control. अगर इन चार एरियाज़ को हम फोकस कर लें तो काफ़ी हद तक हम लोग प्रिवेंशन एंड कंट्रोल को मैनेज कर सकते हैं। एक एक लाइन में मैं आपको बता देता हूँ। इंजीनियरिंग कंट्रोल का मतलब है कि वो लोग जो डिज़ाइन कर रहे हैं, कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, मेंटेन कर रहे हैं चीज़ों को, टेक्निकली वो कंट्रोल कर सकते हैं। वेंटिलेशन सिस्टम को प्रॉपर देखा जा सकता है, एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट वाले लोग इसको इंश्योर करेंगे। पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट आपने प्रॉपर पहना हुआ हो ताकि किसी किस्म की प्रॉब्लम से बचा जा सके। और एडमिनिस्ट्रेटिव जो सुपरवाइज़र हैं उनको अपनी अपनी ड्यूटी सही परफॉर्म करनी चाहिए। इनकी मदद से आप काफ़ी हद तक चीज़ों को प्रिवेंट और कंट्रोल कर सकते हैं। प्रिवेंशन एंड कंट्रोल की कुछ एडिशनल स्ट्रेटजीज़ हैं। The type of prevention and control strategies used will depend on the evaluation of the specific hazards present in the workplace. ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि वर्क प्लेस के ऊपर जो स्ट्रेटजीज एग्जीक्यूट हो रही हैं वो इम्पोर्टेंट हैं। अगर वो आपके जहन में है, एग्जीक्यूट नहीं हो रही तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। वो तमाम चीज़ों का एग्जीक्यूट होना, इन टाइम एग्जीक्यूट होना, डिज़ायर्ड रिजल्ट देना, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। The following list of general strategy applies. Number one, practicing good housekeeping. ये वो स्ट्रेटजीज़ हैं और ये जेनेरिक स्ट्रेटजीज़ हैं, इनको फॉलो करके हम लोग हैजर्ड्स प्रिवेंट और कंट्रोल कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर हम लोग देखें सेकंड को, तो सेकंड पॉइंट में ये कहा गया है using specific control method for specific hazards, mechanical hazards, chemical hazards, fire hazards या इसके अलावा मशीन सेफ गार्डिंग, इन सब के लिए अलहदा अलहदा स्ट्रेटजीज़ हैं और वो अलहदा अलहदा स्ट्रेटजीज़ हर एक जगह पे एग्जीक्यूट नहीं हो सकती, बल्कि अलहदा अलहदा इंप्लीमेंट हो सकती हैं। तो इन सब का मकसद हैजर्ड्स को प्रिवेंट करना और उसको कंट्रोल करना है। अब dear students, N I O S H is part of Department of Health and Human Services. ये बेसिकली जो ऑर्गेनाइजेशन है हमारी National Institutes of Occupational Safety and Health and Association के हवाले से, उसके रेलेवेंट बेसिकली ये इंडस्ट्रियल हाइजीन को डील कर रहे हैं पॉइंट्स। अब इसका जो सेकंड पैराग्राफ है इसमें हम ये कहते हैं कि जो N I O S H है ये रिकमेंड्स कर रहा है किस चीज़ को, occupational standards regarding health and association, occupational safety, health and association standards dealing with the hazardous substances. इसका ये मतलब है कि तमाम एम्प्लॉयर को, एम्प्लॉयज़ को इन स्टैंडर्ड से फैमिलियर होना चाहिए और उसके ऊपर उनको एग्जीक्यूट करने का राइट होना चाहिए।
और इसका जो लास्ट पार्ट है डियर स्टूडेंट्स वो ये है कि the area of research of NIOSH four major divisions हैं इसकी आगे। वो कौन कौन सी? बायोमेडिकल एंड बिहेवियरल। बायोमेडिकल जिसमें टेक्निकल चीज़ें आ जाती हैं, मेडिसिन के रिलेटेड हैं या ह्यूमन के रिलेटेड हैं, और बिहेवियरल जहाँ पे ह्यूमन बिहेवियर की बात होगी, एप्लीकेशन ऑफ एटीट्यूड की बात होगी, इन दोनों चीज़ों को हमने इंडिविजुअल स्टडी करना है। Science, respiratory disease studies etcetera, surveillance, hazards evaluation, training and man power development. जो लास्ट पार्ट है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप एम्प्लॉय को ट्रेन करें, मैन पावर को डेवलप करें और उसमें नॉलेज ट्रांसफ़र करें ताकि वो अपनी ड्यूटी सही परफॉर्म कर सके, ऑटोमेटिकली जो पहले तीन स्टेप्स हैं वो भी आपके ठीक हो जाएंगे। और ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर काफ़ी हद तक आप लोग हैजर्ड्स को प्रिवेंट कर सकते हैं और कंट्रोल कर सकते हैं।